Hello friends, welcome to Golden Career. RRB PO की Interview Classes चल रही हैं एंड यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्रेडिट एंड डेबिट कार्ड के बीच में की डिफरेंस क्या होता है। इंटरव्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत बेसिक है बट बहुत सी चीज़ें हैं जो इसमें आपको जानना पड़ेगा ताकि आप इंटरव्यू में प्रॉपरली आंसर कर पाएँ। तो कुछ इंटरव्यू की कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए और इंटरव्यू में अगर आप अच्छे मार्क्स पाना चाहते हैं, 80 से ज़्यादा नंबर स्कोर करना चाहते हैं एंड फाइनल सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो Interview Classes ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होता है, कमेंट बॉक्स में लिंक दिया होता है, या आप प्ले स्टोर पर जाकर के Golden Career का ऐप डाउनलोड कर लें या Golden Career की वेबसाइट पर जाकर के भी इंटरव्यू क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। एक बार जब आप ज्वाइन करेंगे तो ये सारी वो वीडियोस हैं, लगभग 85 वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हो चुकी हैं और मान के चलिए अभी कुछ और वीडियोस आना बाकी हैं तो वो भी आपको वीडियोस जल्द अपलोड हो जाएंगी, 10 12 15 वीडियोस जो भी और आनी है। लेकिन complete A to Z topics उसमें आपके इंटरव्यू के कवर किए गए हैं। बैंकिंग टॉपिक्स हो गए, आपके सिचुएशनल क्वेश्चन हो गए, आपके क्या पहनना है, कैसे इंट्रो देना है, हर चीज़ यहाँ पर कवर है। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्रेडिट एंड डेबिट कार्ड के बारे में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो ये आपके इंटरव्यू में होता है कि क्रेडिट कार्ड से बैंक्स कमाती कैसे हैं, बैंक्स कैसे पैसे कमाती हैं, तो वो भी हम देखेंगे। पहले देखिए डेबिट कार्ड क्या होता है। अरे डेबिट कार्ड देखिए, डेबिट कार्ड आप जो एटीएम कार्ड यूज़ करते हैं वो डेबिट कार्ड होता है। डेबिट कार्ड एक तरह की अगर बोले तो प्लास्टिक मनी है, प्लास्टिक करेंसी है, जिससे आपके अकाउंट में पैसा होता है और आप अपने उस कार्ड का यूज़ करते हुए कहीं भी उस आ, अपने अकाउंट से पेमेंट कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, तो उसको हम बोलते हैं डेबिट कार्ड। लेकिन डेबिट कार्ड के लिए पेमेंट करने के लिए आपके अकाउंट में बैलेंस होना मैंडेटरी है। मतलब अगर आपके खाते में पैसे हैं तब तो पेमेंट हो जाएगा, अगर आपके खाते में पैसे नहीं हैं तो फिर आपका पेमेंट नहीं होगा। डेबिट कार्ड की सबसे बड़ी बात यही होती है कि इसमें आपको कोई लोन की फैसिलिटी या फिर आप बोलें क्रेडिट की फैसिलिटी नहीं होती है। ठीक है, आपके अकाउंट में जितना पैसा है उत, उतना ही आप विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन अगर इसके एडवांटेजेस की बात करें तो क्या होते हैं, चूँकि पैसा आपका ही है तो कोई भी इंटरेस्ट रेट नहीं होता है। नंबर टू, किसी तरह की कोई पेनल्टी नहीं होती है। जैसे अगर आप कैश चाहें कैश विड्रॉ करें, कहीं पे आप डायरेक्ट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं डायरेक्ट कार्ड से पेमेंट करें, ठीक है। एंड जो एनुअल फीस होती है बैंक की, बैंक की जो एनुअल फी जो मेंटेनेंस चार्ज के नाम पे लेते हैं वो कंपेरेटिवली लो होती है क्रेडिट कार्ड के कंपैरिजन में, ठीक है। तो ये आपके डेबिट कार्ड के फ़ायदे होते हैं। एक चीज़ और है, डेबिट कार्ड जो है एक्सीडेंटल इंश्योरेंस के साथ आते हैं, मैक्सिमम एक्सीडेंटल इंश्योरेंस। आप बोलेंगे इंश्योरेंस की लिमिट कितनी होती है। देखिए यहाँ पर मैं दोनों कवर कर लूँ, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड दोनों के केस में ये बैंक टू बैंक वेरी करता है। फिफ्टी थाउजेंड से लेकर के दस लाख रुपए तक का इंश्योरेंस आपका एक्सीडेंटल हो सकता है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आ, वो बैंक आपको क्या ऑफर कर रही है। साथ में अगर हम डेबिट कार्ड में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ कवर करें, जो आपको देखने को मिलता है ना, आ, रूपे लिखा हुआ है, मास्टर कार्ड लिखा हुआ है या वीज़ा लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये सब क्या, ये सब भी क्या डेबिट कार्ड ऑफर कर रहे हैं? तो नहीं, डेबिट कार्ड ये ऑफर नहीं कर रहे हैं। ये सब क्या है, ये आपके बैक एंड पर कंपनीज हैं जो पेमेंट का पूरा प्रोसेस होता है, पेमेंट का एक प्रोसेस होता है ना भाई। आप क्या करते हैं, देखो आप अमेज़ॉन से मानो कोई शॉपिंग की आपने, आपने डेबिट कार्ड से पेमेंट किया और डेबिट कार्ड से पेमेंट किया, ठीक है, आपका अकाउंट था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। तो देखिए क्या चीज़ें होती हैं, एक आपका मर्चेंट होता है, ठीक है, एक आपका पेमेंट गेटवे होता है, पेमेंट गेटवे होता है, और एक आपकी बैंक होती है, ठीक है। ये तो हो गया पेमेंट प्रोसेस में जो लोग इंक्लूड होते हैं, लेकिन जो पूरा प्रोसेस ये प्रोवाइड करती है, पूरा बैकएंड में जो फैसिलिटी प्रोवाइड करती हैं, ये वो यही कंपनियां हैं। वीज़ा हो गई, रूपे हो गई, मास्टर कार्ड हो गई, ये पूरा आपका पेमेंट का प्रोसेस जो है, जो फैसिलिटीज़ है पेमेंट की, वो प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। तो इसीलिए बैंक्स मेनली आपका रूपे, मास्टर कार्ड, वीज़ा, तीन तरह के डेबिट कार्ड होते हैं। क्रेडिट कार्ड में आपका आ, मास्टर कार्ड भी है, रूपे भी है, वीज़ा भी है, एमेक्स भी है, अमेरिकन एक्सप्रेस है, डाइनर्स क्लब है, तो अलग अलग हैं। लेकिन अगर यहाँ पर हम बात करें कि मेनली फेमस कौन है, तो वो वीज़ा और मास्टर कार्ड ही हैं। तो ये सारी बात हुई डेबिट कार्ड के बारे में। अब डेबिट कार्ड के बारे में अगर हम फर्स्ट कार्ड की बात करें तो 1966 में डेबिट कार्ड का यूज़ इस्तेमाल जो इस्तेमाल है वो स्टार्ट हो गया था, और इंडिया में जो पहला एटीएम है वो मुंबई में लगाया था 1987 में एचएसबीसी ने। तो ये भी आपकी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। ये हो गया आपकी पूरी डिटेल डेबिट कार्ड के बारे में। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज इंटरव्यू के लिए क्रेडिट कार्ड की, क्रेडिट कार्ड के एडवांटेज क्या हैं, डिसएडवांटेजेस क्या हैं। एडवांटेज भी क्रेडिट कार्ड के बहुत सारे हैं, ठीक है, और इससे बैंक कैसे पैसे कमाती हैं, तो ये अब हम देखेंगे क्रेडिट कार्ड में। देखिए क्रेडिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड होता क्या है, जैसे आपका डेबिट कार्ड आपके अकाउंट में पैसे हैं तो आप पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन क्रेडिट कार्ड के केस में ऐसा नहीं होता है। बेसिकली एक शॉर्ट टर्म लोन होता है जिसमें लिमिट आपकी पहले से डिफाइंड होती है। आप क्रेडिट कार्ड के लिए किसी बैंक में अप्लाई करेंगे तो बैंक क्रेडिट कार्ड देने से पहले आपकी दो चीज़ें देखेगी, एक आपकी सैलरी क्या है, दूसरा आपकी क्रेडिट हिस्ट्री क्या है। क्रेडिट हिस्ट्री मतलब अगर आपने पहले कभी भी लोन लिया है तो उसका पेमेंट आपने कैसा किया है, बढ़िया से किया है या सही टाइम पे पैसा नहीं दिया है, ये कैसे मिलेगा? आपकी क्रेडिट हिस्ट्री, आपके इक्विफैक्स हो गया और आपका सिबिल हो गया, ये रिपोर्ट्स निकाल करके बैंक देखती हैं कि आपने कब उधार लिया है बैंक से और उसका रीपेमेंट कैसे किया है। इन दोनों चीज़ों को देखते हुए, आपकी सैलरी को, आपके खर्चों को देखते हुए बैंक जो है आपके क्रेडिट कार्ड की क्रेडिट लिमिट डिफाइन करती है कि आपको कितने का क्रेडिट कार्ड मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। मेनली आपका मास्टर कार्ड या फिर वीज़ा ही होते हैं, बाकी और कंपनीज़ के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया।
ठीक है। एंड बैंक जो है, जितना आपका क्रेडिट स्कोर लो होगा, क्रेडिट स्कोर सीरियसली दे रहा हूँ, जितना आपका लो होगा उतना ही आपको पैसे देने में रिस्क हाई होगा। क्यों? क्योंकि भैया आप पहले ही नहीं लौटाए हैं तो आप क्या लौटाएंगे। इसलिए जब आपका क्रेडिट।